हेलो my dear students, तो आज की वीडियो में हम करने वाले हैं क्लास एट का Collins Perfect maths। ये चैप्टर नंबर सिक्स है और एक्सरसाइज सिक्स सी है। आई होप आपने पार्ट ए बी मतलब ए और बी देखा होगा। अगर नहीं देखा तो प्लीज़ आके देखिए, मैंने उसमें अच्छे से बताया है कि एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन के क्या रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं। सो, वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो एंड चलो करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर ए है, देख सकते हैं माइनस एटीन को हमें एटीन पी को एटीन से डिवाइड करना है, तो देख सकते हैं इसको लिखेंगे हम माइनस एटीन पी अपॉन में एटीन, डिवाइड होगा यहाँ पे आंसर माइनस पी आ जाएगा। इलेवन पी स्क्वायर है तो eleven p square minus p की स्क्वायर से डिवाइड करना है, तो जब भी माइनस ऊपर और नीचे होता है तो हम ऊपर के फॉर्म में ही लिखते हैं, सो ये हमारा माइनस इलेवन आंसर आ जाएगा। और इसी तरीके से ये है तो twenty two F G H को हमें माइनस इलेवन से डिवाइड करना है, तो इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू होता है, so minus two F G H हमारा ये आंसर हो गया, राइट। क्वेश्चन नंबर डी है eight by fifteen x cube y square को डिवाइड करना है four by three x y square से। सो हमेशा ध्यान दो ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, eight by fifteen x cube y square और जो ये नंबर होते हैं ना ये वाले, ये हम उसको ऊपर ही कंसीडर करते हैं। सो डिवीजन में मल्टीप्लाई हो जाएगा चेंज होके और इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर बाई थ्री और ये एक्स और वाई स्क्वायर तो ऊपर ही होते हैं, तो ये one by x y square हो जाएगा। अब देखो क्या क्या डिवाइड हो रहा है यहाँ पे, अच्छा फोर बाई थ्री है ना तो थ्री बाई फोर हो जाएगा, <laughs> मैंने उल्टा लिख दिया, ठीक है। रेसि हमेशा ध्यान रखो जब भी डिवीजन है तो उसका रेसिप्रोकल हो जाएगा और जो डिवीजन का साइन है वो मल्टीप्लिकेशन में चेंज होएगा। तो फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट एंड थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और यहाँ पे वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट जाएगा, एक एक्स से एक एक्स कट जाएगा। सो हमारा आंसर क्या आया यहाँ पे टू बाई फाइव, सिर्फ एक्स स्क्वायर ही तो बचा, तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ई है माइनस फोर्टी नाइन अपॉन फिफ्टी को वाई क्यूब जेड स्क्वायर को डिवाइड करना है इससे। सो इसमें भी वही करेंगे, फोर्टी नाइन अपॉन में fifty y cube z square multiply division का multiply ten upon seven one upon z square, ये सेवन है, ठीक है। सेवन सेवन जा होता है फोर्टी नाइन, जेड से जेड स्क्वायर कट जाएगा और टेन फाइव जा फिफ्टी। सो आंसर क्या आया माइनस सेवन अपॉन फाइव, एक ही बचा है y cube, right. Question number F है, इसमें भी हम यही सेम काम करेंगे, minus twelve upon fifty eight y cube z square multiply twenty nine upon thirty six one upon y z. अब जो जो चीज़ें डिवाइड हो रही है, ये वाई जेड से वाई जेड गया, थर्टी सिक्स ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा thirty six and twenty one nine one जा नाइन होता है, ट्वेंटी नाइन टू जा फिफ्टी एट होता है। सो हमारा आंसर क्या बचा देख सकते हैं यहाँ पे वन तो ऊपर ही है, one upon minus one upon two three जा सिक्स और ये वाई स्क्वायर एंड जेड, सिर्फ हमारा यही आंसर बचेगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर जी है यहाँ पे, देख सकते हैं। सो, जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है, टेन ए स्क्वायर को फाइव ए से डिवाइड करना है, प्लस है फाइव तो फाइव ए बी अपॉन में फाइव ए करना है। ऐसे ना जो भी ब्रैकेट के अंदर लिखे हैं उन दोनों को ही तो इससे डिवाइड करना पड़ेगा, इससे आसानी होगी। तो दोनों के नीचे फाइव ए फाइव ए लिख दिया मैंने। फाइव ए से फाइव टू ज़ा टेन होता है, ए कट जाएगा, एंड फाइव ए से फाइव ए डिवाइड हो गया। तो हमारा आंसर क्या बचा यहाँ पे टू ए और यहाँ पे क्या बचा प्लस बी। सो हमारा answer two A plus B बच गया। अब क्वेश्चन नंबर एच में भी हमें यही करना है, तीनों है ना, तीनों टर्म्स के नीचे हम इलेवन इलेवन लिख देंगे। Twenty two A square upon minus eleven और बीच में माइनस है तो यहाँ पे इलेवन ए अपॉन में माइनस इलेवन और plus five by minus eleven. अब देखो क्या क्या डिवाइड हो रहा है यहाँ पे, इलेवन से इलेवन टू जा कट जाएगा, सो और यहाँ पे इलेवन से इलेवन कट जाएगा और यहाँ पे फाइव बाई इलेवन रहने दो। यहाँ पे क्या बचा हमारा, two A square minus two A square, क्योंकि नीचे माइनस है तो माइनस टू ए स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पे ये प्लस ए हो जाएगा क्योंकि माइनस से माइनस कट जाएगा, और यहाँ पे प्लस फाइव अपॉन में माइनस इलेवन, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। आप चाहें तो इस, इस माइनस को यहाँ पे भी लिख सकते हैं तो ये प्लस हट जाएगा। मैं लिख के बता दे रही हूँ, minus two A square plus A, ये माइनस से माइनस डिवाइड हो गया ना, और यहाँ पे ये माइनस ऊपर, क्योंकि मैंने आपको बताया हमेशा माइनस जो है ऊपर होता है, तो ये आंसर में ये दिया होगा शायद से, ये भी सही है ये भी सही है, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर आई में भी हमें यही करना है, नाइन ए एक्स वाई को डिवाइड करना है नाइन एक्स वाई से, प्लस ट्वेल्व एक्स वाई को डिवाइड करना है नाइन एक्स वाई से, प्लस एटीन एक्स को डिवाइड करना है नाइन एक्स वाई से। अब देखो क्या क्या बच रहा है और क्या डिवाइड हो रहा है। नाइन एक्स वाई से तो नाइन एक्स वाई डिवाइड हो गया, यहाँ पे हमारा ए बच गया तो हम ए लिखते चलेंगे। यहाँ पे एक्स वाई से एक्स वाई गया एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व होता है, थ्री थ्री जा नाइन, सो हमारा, हमारे पास क्या बचा four by three plus nine two जा एटीन और ये एक्स से एक्स चला जाएगा तो टू अपॉन में आ, सिर्फ वाई बचेगा, ठीक है। सो ये आंसर हो जाएगा क्योंकि एक्स तो एक्स डिवाइड हो गया। क्वेश्चन नंबर जे है यहाँ पे देख सकते हैं, ये दोनों टर्म्स को इसको इससे डिवाइड करना है। मैंने आपको क्या बताया है, डिवीजन है तो मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन में चेंज करके इसको जो है हम रेसिप्रोकल कर देंगे जब भी ऐसे टर्म्स में आएंगे, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर के फॉर्म में आते हैं। अदरवाइज जैसे ये वाले क्वेश्चन थे तो हमने सिर्फ नीचे ही लिख दिए थे, है ना, ये वाले, इसको हम रेसिप्रोकल कर देंगे। तो देखो कैसे करेंगे, minus four four x y square z को हम डिवाइड करेंगे five by four one upon x y square से, राइट। इसी तरीके से plus twenty four a x को हम डिवाइड करेंगे five by four x y square से, ठीक है। अब क्या करना है, देखो जो जो डिवाइड हो रहा है x y square x y square cut जाएगा, ये फोर भी कट जाएगा, तो हमारे पास आंसर बचा माइनस फाइव जेड।
माइनस फाइव जेड बचा, प्लस यहाँ पे एक्स स्क्वायर, एक्स से एक्स कट जाएगा, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर होता है। सो आंसर क्या बचा, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी ए अपॉन में वाई स्क्वायर, क्योंकि वाई नहीं है यहाँ पे, राइट। क्वेश्चन नंबर के में भी हम यही करेंगे, इन तीनों टर्म को अलग अलग इससे डिवाइड करेंगे। सो यहाँ पे हो जाए minus fifty P R square को डिवाइड करना है हमें seven upon five P Q R square से, ठीक है, plus four by seven P Q R का क्यूब डिवाइड करना है हमें seven upon five P Q R square से, plus twenty five P Q R को डिवाइड करना है हमें किससे, seven upon five P Q R square से, ठीक है। अब देखो जो जो चीजें डिवाइड हो रही है उसको हम कर देंगे। पी क्यू आर, पहले पी आर स्क्वायर तो कट जाएगा, ठीक है, फाइव से फाइव टेन जा, सो यहाँ पे क्या बचा वो लिख लेते हैं, माइनस सेवेंटी अपॉन में क्यू, क्योंकि ये पूरा कट गया। सो जो बच रहा है उसको साथ साथ लिखते चलो। प्लस यहाँ पे क्या क्या कट रहा है, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट जाएगा, पी क्यू से पी क्यू कट जाएगा, यहाँ पे एक आर बचेगा और सेवन से सेवन डिवाइड हो जाएगा। सो हमारा आंसर यहाँ पे फोर अपॉन में फाइव है ना, यहाँ पे फाइव फाइव भी कटेगा किसी से, सो फोर अपॉन में फाइव। अभी तो फिलहाल ये लिखो, पी क्यू कट गया, यहाँ पे आर, फोर आर ही बच रहा है ना, फोर आर अपॉन में फाइव प्लस यहाँ पे five P Q R square, P Q R से पी क्यू आर गया, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, तो फाइव सेवन जो थर्टी फाइव अपॉन में आर बचा, ये हमारा आंसर हो जाएगा। सो, अब नेक्स्ट करेंगे हम question number two. I hope आपको ये समझ में आ गए होंगे जो भी क्वेश्चन मैंने बताया। सो, यहाँ से अभी हमें डिवाइड करना है पॉलिनोमियल्स को, तो इसको भी करते हैं। क्वेश्चन नंबर ए है A square plus seven A plus ten को हमें ए प्लस फाइव से डिवाइड करना है। तो चलो देखते हैं कैसे डिवाइड होते हैं। सो, ध्यान दो, जब भी ऐसे डिवीजन आए आपको पहले देखो ए प्लस फाइव से हमें इन सबको डिवाइड करना है। सो, यहाँ पे ए है तो हम ऐसा किस चीज का मल्टीप्लाई करें इसमें सो दैट यहाँ पे ए स्क्वायर आ जाए। सो, अगर मैं ए से मल्टीप्लाई करती हूँ, इस ए का मल्टीप्लाई इसमें करती हूँ तो A into A A square हो जाएगा और ए इंटू फाइव तो प्लस फाइव ए हो जाएगा, राइट। अब जैसे डिवीजन में सब्ट्रैक्ट करते हैं वैसे यहाँ पे भी होगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा और यहाँ पे प्लस है तो भी माइनस। सब्ट्रैक्शन का रूल आपको पता होना चाहिए कि नीचे वाला साइन चेंज हो जाता है। तो अब ये ये प्लस था, ये माइनस, तो ये कट जाएगा, और ये प्लस है, ये माइनस, तो सेवन में से फाइव जाएगा टू ए, और इस टेन को हम नीचे कर लेंगे तो यहाँ पे प्लस टेन, साइन के साथ हमेशा नंबर को हमें नीचे ब्रिंग डाउन करना है। अब यहाँ पे टू ए प्लस टेन हो गया। सो आप ध्यान दो यहाँ पे ए प्लस फाइव है तो ऐसा किस चीज का मल्टीप्लाई करोगे इसमें कि ये आएगा, तो अगर मैं टू का मल्टीप्लाई करूँ इसमें तो करेक्ट यही आएगा। सो यहाँ पे प्लस टू का मल्टीप्लाई टू इंटू ए तो two A plus two five ज़ा टेन हो जाएगा।
अगेन यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पर माइनस, यहाँ पे प्लस है तो माइनस कट जाएगा तो जीरो हमारा आंसर आ जाएगा। और क्वोशेंट हम जीरो रिमाइंडर आ जाएगा, आंसर ए प्लस टू आ जाएगा, राइट। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। सो क्वेश्चन नंबर बी में बी माइनस सेवन से हमें इसको डिवाइड करना है। अब फिर से देखो बी स्क्वायर है, यहाँ पे बी है। सो अगर मैं पहले बार बी से ही करती हूँ मल्टीप्लाई, बी इंटू बी तो बी स्क्वायर हो जाएगा, बी इंटू सेवन करोगे तो यहाँ पे माइनस है तो माइनस सेवन बी हो जाएगा। सब्ट्रैक्शन यहाँ पे माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, यहाँ पे प्लस है तो माइनस, इस बी से तो ये बी, बी स्क्वायर जो है कट जाएगा, माइनस हो जाएगा ना, जीरो आ जाएगा। और यहाँ पे प्लस ये प्लस, तो सेवन प्लस थ्री क्या हो जाएगा, टेन बी, और ये सेवेंटी को हम नीचे लेके आएंगे तो माइनस सेवेंटी। अब यहाँ पे टेन बी है, यहाँ पे सेवेंटी है, तो देखने से ही लग रहा है अगर मैं टेन का मल्टीप्लाई कर दूं यहाँ पे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो हम प्लस टेन का मल्टीप्लाई करेंगे, टेन इंटू बी तो टेन बी हो जाएगा, टेन इंटू सेवन तो माइनस सेवेंटी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे माइनस है। फिर यहाँ पे माइनस, यहाँ पे प्लस हो जाएगा, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे minus, so plus minus minus होता है सेवेंटी में से सेवेंटी जाएगा जीरो, प्लस माइनस माइनस तो टेन में से टेन बी जाएगा तो जीरो, तो हमारा आंसर जो है बी प्लस सेवन आया, रिमाइंडर जीरो आया। इसका मतलब इसका ये क्वोशेंट होगा, इसमें इसका मल्टीप्लाई करोगे तो यही वापस मिलेगा, राइट। सो नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर सी से करेंगे। प्लीज वीडियो को लाइक कर दो एंड ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। बाय बाय। और कोई भी अगर प्रॉब्लम हो, कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज उसको कमेंट करना, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई दूंगी एंड ट्राई करूंगी कि आपको वीडियो भी दे पाऊँ, ठीक है। Bye bye.